आपके साथ रितू ग्यानवानी सबसे पहले बात इंदौर की इंदौर में रील बनाने के लिए जिस लड़की ने अशलील वीडियो शूट कराया उसने माफी मांग ली है इस से लेकर कैलाश विजवर्गिया ने भी वयान दिया मंत्री ने कहा कि इंदौर में ऐसा नहीं चल रील की सनक के लिए लोग कुछ भी कर रहे हैं मिनी मुंबई में सोशल मीडिया में फेमस होने के लिए यूवती ने फोटो शूट कराया और वीडियो को अपलोड भी किया लेकिन लड़की ने जो कपड़े पहने थे उस पर बवाल मच गया कई संगटनों ने इसका लड़की को भी शिकायत मिली बाद में लड़की ने गलती मानी और माफी मांग ली इस वीच इन दोर में ही एक कारिक्रम के दौरान के लाश विजय वरगिये ने इस वाक्य का कुछ यूँ जिक्र किया उनके प्रतिश अधा की दस्टी से देखो हमारे अहां भारत के अंदर बेटियों को माताओं को बहनों को देवी सरूप माना कल मेरे पास कुछ महिलाएं आई बोले एक वेटी बहुत कम कपड़े पेंड के भूम रही है शहर के बंदा में हो रही है मैं अधिकारियों से बात की मैंने कहा मैंग भी इन दोर में ऐसा नहीं चड़े कि कोई भी कैसे भी कपड़े पेंड के निकार जा एक दम छोड़े-छोड़े कपड़े पेंड के बजार में हो रही है यह शहर माता इल्या की नगल है या महिलाओं की मर्यादा भंग होते हुए कोई देख सकता है क्या देखना चेक है माता भेने आप बताईए दनाता कैलाच विजय वर्गिये ने रील बनाने वाली लड़की को जो कुछ कहा उस पर अब पॉलिटिक्स भी शुरू हो गई है कॉंग्रिस ने कैलाच के बयान को सत्ता का नशा करार दिया इस बात का तो जवाब दें असमत तो बचा नहीं पा रहे बच्चीयों की सरयाम सड़क पर मुखमंतरी के ग्रह नगर में बलादकार हो रहा है इससे पहले नशा करने वालों को लेकर कैलाच विजय वर्गिये ने उल्टा टांग देने को कहा था नशे के सौधागरों अश्लीलिता फैलाने वालों पर एक्षन हो लेकिन कानून के दायरे में हो ये जरूरी है कैलाच विजय वर्गिये मंत्री हैं समवैधानिक पत पर हैं ऐसे में कानून का पालन हो ये जिम्मेदारी उनकी जादा है इन दौर में इंस्टाग्राम पर यूफ्ती के वाइरल वीडियो और किलाश विजवर्गिये के बयान को लेकर वोपाल में लोगों ने अलग अलग राय दी हैं वो सुनते हैं लड़की ने बट वो जो उस पर रियक्शन जो आये लोगों के वो भी गलत है मतलब वो अपने कंटेंट के हिसाब से बना रही थी बट वो गलत बना रही थी लेकिन आप भी उसको जज़करने वाले कोई नहीं होते हो मतलब गलत जैसे अब मतलब जो इंसावत बहुत सारे लोग हैं सभी को ऐसा बोलोगे तो नहीं चलेगा ना इसलिए यह जो लड़की हैं कि वो तो पूरी तार से गलत था और बात में वो सौरी बोल रही थी तो शायद हो सकते है कि उसको उसको गलती का मतलब कप्रे पहने थे कंटेंट के लिए बाकी ऐसा कुछ नहीं है मतलब नहीं पहनना चाहिए और भी लोग घूमते फैमली वाले घूमते बच्चों के असर क्या होगा उसके नहीं चाहिए जो ऐसी यह सब चीजे फैला रहे हैं उनका बहिशकार करना चाहिए मतलब जितने पू काल अलग अलग तरह से जो है सभी उठाते हुए देखे जानकरी लेंगे फिलालम स्योगी मितलेश गुपता हमारे साथ जुड़गे हैं दौर से सुशील कौशिक हैं हमारे साथ ग्वालियर से जुड़े हैं मितलेश आपके पास ही आना चाहूंगी सबसे बले रुक करना कपड़ों को लेकर के जच करना कहीं से कहीं तक ठीक नहीं है पहनावा ठीक नहीं था यह सभी मान रहे हैं पर जच करना जजमेंटल हो जाना और उसका कैरेक्टर बता देना यह सबसे गलत चीज है और कहीं न कहीं यह सब बोलके और ज़्यादा बढ़ावा देना लोगों क यहां ऐसी वारदाते हैं शायद छेड़खानी वगरा और जादा बढ़ती है और आरोब भी लगते हैं कई सारे पहलू है इसके अब सियासत भी हो रही है यह नहीं लगता कि सियासत छोड़ करके जो कानून विवस्था चर्मराई हुई है उस पर काम होना जादा जरूरी है या उनकी कपड़े या पहनावे से कुछ जच किया जा सकता है यह जो कॉंटेक्स्ट है वैसे तो बहुत सीरियस है लड़कियां अपने साब से कपड़े पहन सकती है अगर वो कमफर्टेबल है तो वो पहन सकती है बट सम्टेम्स की पब्लिकली जादा एक्स्पोशर भी ठ पहन सकते हैं तो एरिया के अकॉर्डिंग आप कपड़े आपके साब से पहनी है मैं अगर मेरा का पर्सनल देखा जाए तो मैं अगर पब्लिक एरिया में हूं तो मैं ज्यादा एक्स्पोशर वाले कपड़े नहीं पहन होंगे मैं नॉर्मल कपड़े जैसे जीन्स टूशर मैं के बहार जाते हैं वैसे ही जाना पसंद करेंगे मेरा कहना है कि हम जो भी वेर करते हैं कपड़े हमें बिल्कुल आजादी है कि हम हर तरह के कपड़े पहने बर्स हमें यह देखना चाहिए कि हम किस जगह जा रहे हैं मंदिर जा रहे हैं तो हम सर ढखके जाना चाहिए हम जो तरह कि ऐसे पुबिक रिए प्लेस होते हैं वहां पर तरह तरह की लोगते तो वहां जाना है ताकि किसी का बिल्कुल कोई अटेक्ट ना करें हमारे उपर क्योंकि फिर इसके जिम्मेदार हम खुद होते हैं तो इसके कही न कही जिम्मेदार हम खुद होते हैं तो हमें इसा ध्यान रखना चाहिए कि हमें किस तरह के बस्तर कहां पर पहनना है वारल वीडियो आपने भी देखा होगा बिलकुल मैंने देखा और मुझे बिलकुल भी अच्छा नहीं लगा हम अहिल्या माता की नगरी में रहते हैं और यह हमारी जो संस्कृति है साथ इंदोर की यह संस्कृति तो नहीं है बिल्कुल आप बाहर जाए विदेश में जाए आप उस तरह के वस्त वेयर कीजिए क्योंकि वहां का एटमोश प्यार और वहां के लोग उस तरह से हैं बट य करना चाहिए आप मंदिर में जा रहे हो अगर आप उस तरह के बस्ति पहन के जाओ तो क्या भगवान भी आपको उस चंडिशन में देखना पसंद करेंगे क्या नहीं ना ऐसे लोगों की निगाए होती है कि हम किस जगहे पर आप कौन की निगाहों का सामना करना पड़ेग सब्सक्राइब एक सवल आप से क्या लगता है कि लोग रील्स बना रहे हैं उसमें लोग देखते हैं वीवर सिप आती क्या इस कारण से भी कहीं भी आप कपड़े कुछ इस तरीके से पहने जाते हैं कि हम उन्हें भी वीवर सिप मिल सके वो एक परसन की मैंटलीटी पर डिप कोई सब इंटर्टेन्मेंट परपस के लिए बनाता है कोई इंफ्लेंसिंग के लिए बनाता है बट इन इन दी एंड वो उसकी मैंटलीटी पर डिपेंट रहता है अब आप सब को ब्लेम नहीं कर सकते ना इस चीज पर एक की वज़े से सब पूरी कम्यूटी को ब्लेम नही कर सकते हर चीज के लिए विए एक की वज़े से सब पर फ्रीम हो सकता है और एक की वज़े से कप्ड़ों पर ब्लेम नहीं जा सकता है वो उस को कैसे पहनना है और फिर रील की बाते तो जिलो सब्सक्राइब ना कि अंगे प्रदर्शन करने के लिए उन दोर की मला हैं जिसके अलग अलग रेक्शन है और लोग अपनी-पनी बात रख रहे हैं और हर किसी ने कहा कि अजादी है लेकिन ये डिपेंड करता है कि किस जहां पे कून कैसे कप्ड़े पहन रहे हैं किसलिए उस वक्त की वीडियोस बना रहें क्या बना रहें सब क्यूंकि खुट क्या जाती है कपड़ों से जज्जमेंट नहीं किया जा सकता है ठीक ठीक लगादर बने रहे हैं सुशील को अशिक भी हमारे सा जुड़े हुए है या इसे लेकर किस तरह की प्रतिक्रिया वहां के लोग दे रहे हैं वो भी बताइए बिल्कुल साही बद्दी की इंदोर का वीडियो जो है वो वाइरल हुआ है इसी तोर पर ग्वालेर में भी लोगों ने देखा है ग्वालेर में भी लोग इस मसले को लेकर अलग अलग राय रखते हैं कि क्या कपड़ों को जज करना चाहिए महिलाओं को किस तरह के कपड़े क्या marks चाहिए किस तरह से रहना चाहिए किस तरह से बिहेव करनाच सजहा कित अलग है हमारे साथ पुछ लोग हैं निसी भात करें अब मताए कि इंदोर का अपने वीडियो किस तरह की क्या स्थिती आप देखते क्या कपडों का जेज्मेंट होना चाहिए मर्यादित होना चाहिए किस तरह का आप देखते हैं इंदौर की गठना को लेकर आप से एक चीज जाओंगा यह सिर्फ सस्ती लोग पिरता को दरसाता है जो लोग रिल बनाने के चक्कर में ऑसी पनावर्ति इंदोर में में द्वाराँ न ओश से इस संसकार बच्चों तरह तरह कर खूँ और ऑब घेल बनाने वाली यूथि कि ऐसा माम आमना तो किस तरह से क्या होना चाहिए इसको लेकर देखिए जो हमारे देश की बहुना यत्र नार्वेस्ट पूजनते नरवंते तत्र देवता के जो इस्तरियों का हम लोग बहुत सम्मान करते हैं लेकिन इस्तरियों को भी इस चीज का ध्यान रगने कि सस्ती लोक पृता और जल् प्रिष्टाहूं कि मध्ड़ प्रदेश में दोर जैसा मानागार एक सिच्छा के छित्रियों अपनी लोग प्रियता आसिल किये हुए है तो इंदोर से इस प्रकार के मैसेज जाना कही ना कही अपने लिए बहुत ही गलत है और इसा नहीं होना चाहिए लोगों का कहना है औ जगे के इस साफ से कपड़े होना चाहिए और इसमें जज्जमेंट की बजा खुब सेल्फ डिपेंड होना चाहिए आत्म निरने लेना चाहिए ताकि इस इस्तिक्रियों से बच पाएं ठीक बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का ही जानकारी को साजा करने के लिए मार आश्र की राश्चाब आश्डाव